वाड़ी पुलिस स्टेशन क्षेत्र में दो साल से बाइक की चोरियों की घटना बढ़ गई थी। करीबन 10 से 12 टू व्हीलर गाड़ियां पुलिस ने बरामद की, लेकिन आरोपी पकड़ में नहीं आए थे। गुरुवार की शाम को पांच आरोपियों को मौदावाड़ी पुलिस ने धर दबोचा। रतन विहार कॉलोनी निवासी मुकुंद सुधाकर झाड़े की स्प्लेंडर बाइक घर के सामने से दो साल पहले चोरी हुई थी, जो बाइक पुलिस ने बरामद की। बताया गया कि पांचों आरोपियों को मौदा पुलिस ने बाइक चोरी के आरोप में पकड़ा था, जिसमें आरोपियों ने वाड़ी की बाइक चोरी की कबूली दी थी। वाड़ी पुलिस को सूचना दी, सभी आरोपी सेंट्रल जेल रवाना हुए थे। वाड़ी पुलिस ने सेंट्रल को पत्र दिया, लेकिन आरोपी बेल पर छूट गए थे। वाड़ी पुलिस ने आरोपियों को मोबाइल ट्रैक से पकड़ लिया। आरोपी मौदा निवासी प्रमोद राजू गजभिये उम्र 22 साल, प्रीतम इंदल सोनावने उम्र 20 साल, अविनाश उर्फ विक्की राजू गजभिये उम्र 24 साल, आशीष उर्फ गोलू इंद्रपाल सोनावने उम्र 26 साल, उमेश शलिकराम सोनावने उम्र 25 साल को मौदा में हिरासत में लिया। आरोपी को शुक्रवार को कोर्ट में हाजिर किया। वाड़ी क्षेत्र की चोरियों का खुलासा अब हो सकता है। अब तक वाड़ी में भारी मात्रा में गाड़ियां चोरी हो गई है। शुक्रवार को एक हीरो होंडा स्प्लेंडर जिसकी कीमत पचास हजार रुपए बताई गई है, जो कि जब्त की गई। डीसीपी नूरुल हसन, पीआई प्रदीप सूर्यवंशी के मार्गदर्शन में डीबी स्क्वाड के एचसी प्रमोद गिरी, एचसी संतोष उपाध्याय, दुर्गादास माकवे, बंडू सिंह जाधव ने कार्रवाई को अंजाम दिया। वाड़ी से सौरभ पाटिल, INBCN news, nagpur.